दोस्तो आज के इस आधुमिक योग में लगभग हर व्यक्ति मोबाइल फोन का उप्योग करता है बच्चा हो या बुर्ट या फिर जवान आज हर कोई मोबाइल फोन के साथ अपना जीवन व्यतीत कर रहा है आज के डॉर में स्मार्ट फोन व्यक्ति के जीवन का एक हिस्सा बन चुका है आज हम आपको ऐसे टिप्स बताने जा रहे हैं जिनकी मड़ट ऐसाई आप अपने फोन की बैटरी को न सिर्फ लंबे समय तक चला सकेगे बलकि सुरक्षित ही रख सकेगे वीडियो सुर्ण करने ऐसाई पहले आपको बताड़े कि आपने अभी तक हमारी चैनल गयूट वो टेक को सुस्क्राइब नहीं किया है तू प्लीज कर लीजे ताकि आप हमारी वीडियो को सबसे पहले लेटे पहला तरीका नए फोन को पूरी तरह चार्ज करें तो जब भी आप नया फोन खरीडे तू पहले उसकी बैटरी तस इसकी ऐसाई भी नीचे न आने पे जब बैटरी बिलकुल कम हो जाए तू फिर यूस चार्जिंग पर लगाए और बैटरी के फूर पोने पर ही हटाए ऐ फोन चार्जिंग पर लगा कर बात न करें कई लोग यह गलती करते हैं और हाट से का शिकार हो जाते हैं इसलिए ध्यान रखे कि कभी भी फोन को चार्जिंग पर लगा कर बातें न करें ऐसा करना बेहर खतरनाक हो सकता है ऐसी कई बार डात हुई है जिनमें फोन को चार्जिंग पर लगा कर बात करने पर बैटरी हट रहे हैं फोन को बार बार चार्जिंग पर न लगाने पर फोन की बैटरी को नुकसान पहुंचता है जिससे एक हजार बार चार्ज होने वाली बैटरी महज 700 बार की चार्ज को पाती है इसलिए जब ही फोन को चार्ज लगाए यूज पूरी तरह चार्ज करने के बार की ख़ता है लग में आपको लग रहा है कि आपके फोन की बैटरी खूल गई है तुम आप इससे दुरंस की छ़़ंग बैटरी कूलना मेरती कहतर नाफ है और इससे ग्लास कूल फूरी अपने फोन को चार्ज करने के लिए किसी भी सस्ते और नकली चार्जर का उप्योग न करें नकली चार्जर ऐसाई फोन चार्ज करने पर यहाँ आपके फोन को काफी नुकसान पहुंचा सकता है नकली चार्जर में वॉल्टेज का कोई पैमाना नहीं होता और इससे फोन को नुकसान पहुंचता है कोशिश करें जिस प्रांड का फोन हो उसी प्रांड का चार्जर करें बाजार में कुछ ऐसे मल्टीफल चार्जर मिलते हैं जिसके एक थी पोर्ट में कई सारे चार्जर अटाइच होते हैं ऐसे चार्जर का प्रयोग न करें क्योंकि इसमें आपके फोन को कितना गॉल्ट पर चार्ज किया जा रहा है इसके बारे में कुछ पता नहीं चलता इससे फोन के खराब होने की संभाव नाए अधिक पर तेरा स्क्रीन टाइम को कम रखे स्क्रीन टाइम आउट को कम रखे आप पंड्रह सेटेद पर फोन सेट कर देगे तू बैटरी सबसे ज्याडा पठेटी ज्याडा देर तक स्क्रीन चालू रहनी और इस्तेमाल न होने ऐसा ही बैटरी खर्च होती रहे नमबर तेरह, नमबर दस, ब्राइटनेस को कम रखी, फोम में ओटो ब्राइटनेस का ओप्शन जरूर होता है, लेकिन अच्छा होगा अगर आप यूज न सुनी मतलब की फोम को खुट स्क्रीन की रोशनी तय न करने दे बल्कि आप अपनी घिसा ऐसा ही कम ज्याडा करें फो जो कुट भोशनी तय करता है, बहुत जरूरत है सही क्याडा तय करता है, नमबर त्यारफ बैटरी सेवर मोद हमेशा ओन रखी, अधिकतर एंट्रोइद और अन्य स्मार्टरफोंस में बैटरी सेवर मोद का ओप्शन दिया होता है, इसलिए हमेशा इस ओप्शन को ओन रख जब जरूरत न होटू GPS, वाई-फाई, ओटो सिंच, वाइब्रेशन, मोबाइल दाटा और वूटूट आड़ी बंद रखे क्योंकि ऐसा करने ऐसा ही आप बहुत बैटरी बचा सकते हैं, जरूरत बढ़ने पर आप इंट आप्शन को ओन करता होने के बाट फिर ऐसा ही इं जरूरत बार नेटवर्ट तलाशने का असर आपके फोर्म की बैठी पर पड़ेगा झाल